युक्रेणी छिकाने पर फैब 500 बम से हमला किया गया है दवाके में पूरा हथिया डिपो ध्वस्त हो गया है नीपर डदी के किनारे बना छिकाना तबाह हो गया तो फैब 500 का इस्तमाल एक बार फिर से युक्रेणी छिकाने को टागेट करने के लिए किया गया है और इस धवाके में पूरा हथिया टीपो द्वस हो चुका है, तबाह हो चुका और इस बीच अगली बड़ी खबर का भी हम रूख करने जो रहा है बता दे आपको युक्रेन ने रूस का मिस्साइल हमला फेल कर दिया ये इस वक्त की एक और बड़ी खबर, रूसी क्रूस बिसाइल हवा में ही थोस कर दी गई है एर डिफेंस सिस्टम से तबाह की गई है मिसाइल, जमीन के बेहत करीब पहुँच चुकी थी मिसाइल आखरे वक्त में क्रूज मिसाइल को फस्क कर दिया गया और उसे से जुड़ी हुँ तस्विरे भी आपके सामने एर डिफेंस सिस्ट्रम का इस्तमाल कर इस मिसाइल को मार गिरा गया जो मिसाइल जबीन के बेहत करीब पहुँच चुकी थी और आखरी वक्त में प्रूज मिसाइल को किसका दियर ठस्क किया गया कि तस्वीरों में आप दोच से एक और बड़ी खबर बाकपुच से सामने आ रही है यहाँ पर युक्रेनी एफोस ने गिराए जडाम बम यहाँ पर जडाम के धमाके में रूसी बेस तबा हो गया हमले में रूस के दरजनों सेरिक मारे ज़ाने का दवा किया जा रहा है तो युक्रेनी एफोस का यह बड़ा हमला जडाम के धमाकों में रूसी बेस के तबा होने की खबर भी सामने आ रही है हमले में रूस के दरजनों सेरिकों के मारे ज़ाने का तबा क्या जा रहा ये जिडैम के धमाके से किस तरीके से रूसी बेस तबाह हो गया है तस्वीरों में साफ तोर पर आप देख सकते हैं हमले में रूस के दर्जरों से अनिक के मारेज़ाने का भी दावा क्या जा रहा है अर इदर यूक्रेन का रूसी चिकानों पर जबरदस्थ हमला भी देखा गया है बता दे आपको यूक्रेनी MLRS से अंदाधुन फारिंग की गई हमले में रूस को बड़े स्तर पर रुकसान के ख़बर भी सामने आ रहे है यह तस्वीरे आप देख रहे हैं यूक्रेनी MLRS से अंदाधुन फारिंग की बता जा रहा है कि इससे रूस को हुआ है भारे लुकसान एक और बड़े ख़बर आपके सामने अंदरीवका में यूक्रेन का बड़ा हमला रूसी सैनिकों पर ड्रोन से बंबारी की गई है हमले में कई रूसी सैनिकों के मारे जौनी की ख़बर भी सामने आ रहे हैं यह तस्वीरे आपके सामने अंदरीवका से आ रहे हैं यहाँ पर उक्रेन का बड़ा हमला हुआ है, रूसी सेनिकों पर जोन से किसकदर बंबारी की गई है, यह तस्वीरों में साफतार पर देखा जा सकता है इस हमले में कई रूसी सेनिकों के मारज़ानी की ख़बर सामने आगे एक और बड़ी खबर आपके सामने, खुप्यांस्क में रूस का बड़ा हमला हुआ है, बताज़े आपको रूसी टागेट पार, यूक्रेनी हथियार डिपो, MSTAB होविजर से निशाना साधा गया है यूक्रेन के कई पोजिशन्स तबाह हो गए है, ऐसा दावा रूस की तरफ से क्या जा रहा है रूस की तरफ से यूक्रेन के कई पोजिशन्स को तबाह करने का बड़ा दावा क्या जा रहा है, तस्विरे भी आपके सामने और इस बीच बड़ी खबर सामने आ रहे हैं जहां मौस्को में बड़े हमले की कोशिश हुई है मौस्को में युक्रेनी ड्रोन से हमला क्या गया दो एलाकों में एक सार हमले हुए हैं मौस्को से 40 किलो मीटर दूर इस तरह में ड्रोन इंटरसेप्ट किये गया है Air Defense ने हलाकि इन उक्रेणी ड्रोन्स को मार गिराया है तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर उक्रेणी ड्रोन्स को इंटरसेप्ट कर Air Defense ने मार गिराया है लेकिन एक बार फिर से मौस्कों में हमले की कोशिच हुई और इस बीच क्रेमिया पर भी युक्रेणी का ड्रोन हमला हुआ है एक बार फिर से क्रेमिया को मिशाला बना गया है रूस ने छे ड्रोन को इंटरसेप्ट किया है यहाँ पर युक्रेणी के ड्रोन हमले को नाकाम करने का आला कि दावा भी किया चारा है रूसी रक्षा मुन्प्राले की ओर से ये बड़ा दावा क्या गया है तो ना केवल मौस्को बलकी क्रीमिया भी टागिट पर है ये बड़ी खबर सामने आ रहे है जहाँ पर युक्रेइनी जोन से हमले की कोशिश यहाँ पर की गई हाला कि हमले को नाकाम करने का दावा भी क्या जोरा